नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में पढ़ेंगे आधुनिक काल के वैकल्पिक प्रश्न, मतलब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, इनमें से आधुनिक काल की समय सीमा क्या है? बताइए दोस्तों, आधुनिक काल की समय सीमा क्या है? ए 1801, बी 1843 ईस्वी, सी 1850, डी 1858 ईस्वी। तो आपका सही ऑप्शन होगा बी 1843 ईस्वी। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक काल के लिए इनमें से कौन सा नाम नहीं दिया गया है? याद रखिए, नहीं दिया गया है। गद्यकाल, वर्तमान काल, आधुनिक काल या सामयिक काल। तो देखिए दोस्तों, गद्यकाल, वर्तमान काल और आधुनिक काल तो आधुनिक काल के लिए दिए ही गए हैं। अगर नहीं दिया गया तो आपका उत्तर होगा डी सामयिक काल। इसमें कौन सा था? बी। अगला क्वेश्चन है, प्रेम सागर की रचना किस लेखक ने हिंदी में की है? सदा सुखलाल ने, लल्लू लाल ने, सदल मिश्र ने या इंशाअल्लाह खान ने? बताइए दोस्तों, प्रेम सागर की रचना किसने की है? आपका आंसर होगा लल्लू लाल, बी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उदय भानु चरित्र किस रचना का दूसरा नाम है? सुख सागर का, नासिकेतोपाख्यान का, प्रेम सागर का या रानी केतकी की कहानी का? तो उदय भानु चरित्र जो है वो रानी केतकी की कहानी का दूसरा नाम है। अगला क्वेश्चन है, नासिकेतोपाख्यान के रचयिता का नाम बताइए। लल्लूलाल, सदा सुखलाल, सदल मिश्र या इंसा अल्लाह खान? तो नासिकेतोपाख्यान के रचयिता का नाम है सी सदल मिश्र। अगला क्वेश्चन है, इनमें से मुंशी सदा सुखलाल नियाज की रचना कौन सी है? बताइए दोस्तों, मुंशी सदा सुखलाल की रचना कौन सी है? प्रेम सागर, भाग्यवती, नासिकेतोपाख्यान या सुख सागर? तो आपका आंसर होगा डी सुख सागर। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक काल का जनक किस लेखक को कहा जाता है? रामचंद्र शुक्ल को, हजारी प्रसाद द्विवेदी को, महावीर प्रसाद द्विवेदी को या भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र को? बताइए दोस्तों, आधुनिक काल का जनक किसे कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपका आंसर होगा भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र, डी। अगला क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना कहाँ हुई थी? राजकोट में, बम्बई में, मथुरा में या दिल्ली में? जल्दी से बताइए दोस्तों, आर्य समाज की स्थापना कहाँ हुई थी? बी मुंबई में हुई थी।
अगला क्वेश्चन है, भारतेंदु युग की समय सीमा इनमें से क्या है? 1900 से 1918 ईस्वी, अठारह सौ सत्तावन से 1900 ईस्वी, 1918 से 1940 ईस्वी, डी उन्नीस अठारह सौ से अठारह सौ पचास ईस्वी। तो भारतेंदु युग की समय सीमा है अठारह सौ सत्तावन से 1900 ईस्वी। आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन है, भारतेंदु जी का जीवन काल कुल कितने वर्ष का था? चालीस वर्ष का, पैंतीस वर्ष का, तीस वर्ष का या अड़तीस वर्ष का? तो आपका आंसर होगा भारतेंदु जी का जो जीवन काल था वो बी पैंतीस वर्ष का था। अगला क्वेश्चन है, भारतेंदु जी ने किस नाटक में अभिनय किया था? बताइए दोस्तों, भारतेंदु जी ने किस नाटक में अभिनय किया था? नील देवी, सती प्रथा, विद्या सुंदर, जानकी मंगल नाटक में। तो भारतेंदु जी ने जिस नाटक में अभिनय किया था वो था जानकी मंगल नाटक। तो आंसर होगा डी। इनमें से पंडिताऊपन किस लेखक की भाषा में शुक्ल जी ने माना है? बताइए दोस्तों, किस लेखक की भाषा में पंडिताऊपन था? सुखलाल की, इंशाअल्लाह खां, सदल मिश्र या लल्लू लाल की? बताइए दोस्तों, पंडिताऊपन जो था वो था मुंशी सदा सुखलाल की भाषा में। तो ए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन भार कब से संभाला था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर लिख लीजिएगा अपनी कॉपी में। 1900 ईस्वी में, 1903 ईस्वी में, 1920 ईस्वी में या 1910 ईस्वी में? आपका आंसर है 1903 ईस्वी में महावीर प्रसाद जी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन भार संभाला था। अगला क्वेश्चन है, सत्यार्थ प्रकाश के रचयिता कौन है? विवेकानंद, ईश्वरचंद्र विद्यासागर, दयानंद सरस्वती, राजा राम मोहन राय। तो सत्यार्थ प्रकाश के जो रचयिता हैं वो हैं सी दयानंद सरस्वती। आपका आंसर होगा दयानंद सरस्वती। यहाँ पे क्या था? बी। निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल, यह पंक्ति किस कवि की है? माखनलाल चतुर्वेदी की, प्रताप नारायण मिश्र की, मैथिली शरण गुप्त की या भारतेंदु हरिश्चंद्र की? तो निज भाषा उन्नति आहे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता है। इसका आंसर होगा डी भारतेंदु हरिश्चंद्र। अगला क्वेश्चन है, भारत भारती के रचयिता कवि कौन है? ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है। मैथिली शरण गुप्त, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध, महावीर प्रसाद द्विवेदी या भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो भारत भारती के जो रचयिता हैं वो हैं मैथिली शरण गुप्त। आपका आंसर होगा ए। इनमें से कौन सी प्रवृत्ति भारतेंदु काल की है? बताइए दोस्तों, भारतेंदु काल की प्रवृत्ति कौन सी है? संस्कृत वर्ण वृत्तों वृत्तों का प्रयोग, इतिवृत्तात्मकता, समस्या पूर्ति, भाषा में लाक्षणिकता। तो भारतेंदु काल की जो प्रवृत्ति है वो है इतिवृत्तात्मकता।
कौन सा कवि अभ्र उपनाम से हिंदी में कविता लिखता था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए, अभ्र उपनाम से कौन सा कवि लिखता था? अंबिका दत्त व्यास, श्रीधर पाठक, भारतेंदु हरिश्चंद्र या प्रेमघन? तो अभ्र उपनाम से लिखते थे प्रेमघन जी। आपका आंसर होगा प्रेमघन। प्रश्न है, नई कविता की कौन सी प्रवृत्ति नहीं है? इनमें से कौन सी प्रवृत्ति नई कविता की नहीं है, ये आपको बतानी है। लघु मानव की प्रतिष्ठा, जीवन के प्रति आस्था, बौद्धिक यथार्थवादी दृष्टि या सामाजिक बोध का प्रभाव। देखिए, लघु मानव के प्रति प्रतिष्ठा नई कविता की प्रवृत्ति है, जीवन के प्रति आस्था भी है, बौद्धिक यथार्थवादी दृष्टि भी है, और अगर नहीं है तो वो है सामाजिक बोध का प्रभाव। आपका आंसर होगा डी। हमें प्रयोगवादी कहना उतना सार्थक या निरर्थक है जितना हमें कवितावादी कहना। यह कथन किसका है? धर्मवीर भारती का, नरेश मेहता का, मुक्तिबोध का या अज्ञेय का? हमें प्रयोगवादी कहना उतना सार्थक या निरर्थक है जितना हमें कवितावादी कहना। तो ये जो कथन है वो है अज्ञेय जी का। आंसर होगा डी। prayogvad का आरंभ किससे माना जाता है? रूपाब से, नई समीक्षा से या नई कविता से? तो prayogvad का जो आरंभ माना जाता है वो माना जाता है तार सप्तक से। आंसर होगा तार सप्तक। प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना का वर्ष है उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ इकतीस, उन्नीस सौ छत्तीस तो उन्नीस सौ उनतालीस। जो प्रगतिशील लेखक संघ है उसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छत्तीस में। आपका आंसर होगा उन्नीस सौ छत्तीस। पुष्प की अभिलाषा कविता के रचनाकार हैं। बताइए दोस्तों, पुष्प की अभिलाषा कविता किसकी है? सुभद्रा कुमारी चौहान की, रामनरेश त्रिपाठी की, माखनलाल चतुर्वेदी की या सुभद्रा कुमारी चौहान? दोबारा लिखा गया, सॉरी गलती से। आपका आंसर होगा पुष्प की अभिलाषा जो है वो है माखनलाल चतुर्वेदी की। छायावाद के किस कवि को शब्द शिल्पी कहा गया है? बताइए दोस्तों, छायावाद के किस कवि को शब्द शिल्पी कहा गया? जयशंकर प्रसाद को, निराला को, सुमित्रानंदन पंत को या महादेवी वर्मा को? तो शब्द शिल्पी कहा जाता है सुमित्रानंदन पंत को। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, सुमित्रा नंदन पंत को किस रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ था? चिदम्बरा पर, लोकायतन पर, कला और बूढ़ा चांद या युगांत पर? तो आपका आंसर होगा ज्ञानपीठ पुरस्कार सुमित्रा नंदन पंत को प्राप्त हुआ था चिदम्बरा पर। ए आंसर होगा। छायावाद को अभिव्यंजनावाद, अभिव्यंजना का नूतन विधान किसने कहा है? बताइए दोस्तों, छायावाद को अभिव्यंजना का नूतन विधान किसने कहा? नगेंद्र ने, रामचंद्र शुक्ल ने, मुक्तिबोध ने या विश्वनाथ प्रसाद ने? तो छायावाद को अभिव्यंजना का नूतन विधान कहा है विश्वनाथ प्रसाद ने। आंसर होगा डी।
अगला क्वेश्चन है, छायावाद को प्रतिबिंबवाद किसने कहा है? नगेंद्र ने, रामचंद्र शुक्ल ने, नामवर सिंह ने या हजारी प्रसाद द्विवेदी ने? तो छायावाद को प्रतिबिंबवाद कहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन है, हरियोध को किस प्रकार, किस रचना पर मंगला प्रसाद पुरस्कार मिला था? पद्य प्रसून पर, वैदेही वनवास पर, प्रिय प्रवास पर या रस कलश पर? तो हरियोध को मंगला प्रसाद पुरस्कार प्राप्त हुआ था प्रिय प्रवास पर। याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, ग्यारह वर्ष का समय कहानी के लेखक कौन थे? प्रेमचंद, किशोरीलाल गोस्वामी, आचार्य शुक्ल, शिवदान सिंह चौहान। तो ग्यारह वर्ष का समय जो के जो लेखक थे वो थे आचार्य शुक्ल। आचार्य रामचंद्र शुक्ल इनका पूरा नाम है। पाजेब किसकी कहानी है? अज्ञेय की, जैनेन्द्र की, शुक्ल की या सुदर्शन की? तो पाजेब कहानी है जैनेन्द्र की। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियोस के जो नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंच सके और आपके एग्ज़ाम अच्छे से हो सके। धन्यवाद।